Hi guys, welcome to our YouTube channel The Real Investment. आज हम बात करने वाले हैं Amber enterprises इस स्टॉक के बारे में। इससे रिलेटेड एक न्यूज़ आते हुए देखने को मिल रही है, तो क्या कुछ इसका इम्पैक्ट स्टॉक पर पड़ते हुए हमें देखने को मिलेगा और साथ ही साथ इसके टारगेट प्राइसेस जो है वो बहुत ही ऊपर के आते हुए हमें देखने को मिल रहे हैं। तो क्या कुछ इसके अंदर ग्रोथेबल मूवमेंट्स हमें बनते हुए देखने को मिलेंगे Amber enterprises में, इसके बारे में हम जान लेते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को हिट करना ना भूलें ताकि ऐसी नॉलेजेबल वीडियो आपसे मिस ना हो जाए, और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना। जहाँ तक कि फिनस्टार की बात की जाए तो ओनरशिप वाइज ये स्टॉक हमें स्टेबल देखने को मिलता है, वैल्यूएशन वाइज एक्सपेंसिव देखने को मिलता है और मेन चीज़ देखी जाए तो फाइनेंशियली ये स्टॉक हमें बहुत ही स्टेबल देखने को मिलता है इसके अंदर। नेक्स्ट लेवल पर इसके कस्टमर की बात की जाए तो Godrej, L G, John Deere's, Blue Star, Carrier, ये कुछ इसके फेमस कस्टमर्स हमें देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट लेवल पर इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात की जाए तो नेट सेल्स इसके हमें देखने को मिलती है 87.46% की। कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट की बात की जाए तो 1522.29% का इसका कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट भी हमें देखने को मिलता है। इस स्टॉक के लिस्टिंग हुए ज़्यादा कुछ दिन भी नहीं हुए हैं, मतलब पाँच साल से भी कम होते हुए देखने को मिल रहे हैं, लेकिन इस स्टॉक का परफॉर्मेंस उसके मुकाबले काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। जहाँ तक कि इसके टेक्निकल रेटिंग की बात की जाए तो moving averages, technical indicators, moving averages, cross over सभी के सभी हमें बुलिश रेंज में देखने को मिल रहे हैं वीकली और मंथली बेसिस पे बात की जाए तो। और जो न्यूज़ आते हुए देखने को मिल रही थी वो ये थी कि अंबर एंड डिक्सन, डिक्सन के बारे में तो मैंने आपको पहले ही अपडेट दे दिया था, लेकिन Amber also PLI beneficiary to bet on Pankaj Pandya की तरफ से आते हुए यहाँ पर देखने को मिल रही है ये खबर। Amber is one of the companies which is expect to benefit from PLI, तो PLI का इसको भी बेनिफिट होते हुए देखने को मिलेगा। साथ ही साथ we have a buy rating on the stock and view is there is an opportunity of about nearly 10,000 odd crore because our sense is that the government will eventually look to restrict either the import of room air conditioner or its component and which of why is the domestic components will go. मतलब इधर देखा जाए तो यहाँ पर गवर्नमेंट भी यहाँ पर फोकस करते हुए देखने को मिल रही import of room air conditioner और अदर कंपोनेंट्स के भी बारे में। तो यहाँ पर एक बेनिफिशियरी Amber enterprises को भी मिलते हुए देखने को मिलेगी PLI की तरफ से। नेक्स्ट लेवल पर देखा जाए तो PLI is going to help in both cases. The company has announces a capex of, capex इसके अंदर देखने को मिलता है ऑफ रुपीज 300 करोड़ रुपीस तक का इसके अंदर अपॉर्चुनिटी मिलते हुए देखने को मिलेगी। रेवेन्यू की बात की जाए तो revenue by nearly 20% and profits by even more at 26% तक का अप होते हुए हमें देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट लेवल पर इस स्टॉक की फंडामेंटली बात की जाए तो इसका आर ओ ई हमें 11.47% का देखने को मिलता है। साथ ही साथ इसके डिविडेंड यील्ड की बात की जाए तो जीरो वन परसेंट का देखने को मिलता है, मतलब डिविडेंड यील्ड वाइज ये स्टॉक थोड़ा सा हमें कमतरता वाला देखने को मिल रहा है। जहाँ तक कि इसके पी की बात की जाए, प्राइस अर्निंग रेशियो की, तो 249.77 का इसका प्राइस अर्निंग रेशियो हमें देखने को मिल रहा है, जो कि एक हाई वैल्यूएशन वाला देखने को मिल रहा है। डेप्ट की बात की जाए तो कंपनी विथ लो डेप्ट देखने को मिलती है, 294.13 करोड़ रुपीस का इसके ऊपर डेप्ट देखने को मिल रहा है। लेकिन सेल्स ग्रोथ की बात की जाए तो 37.21% के इसके अंदर सेल्स ग्रोथ भी हमें देखने को मिल रही है। नेक्स्ट लेवल पर इसके सेल्स ग्रोथ की बात की जाए तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे काफ़ी ये स्टॉक अपवर्ड ग्रोथ करते हुए देखने को मिल रहा है सेल्स ग्रोथ के अंदर। तो दिसंबर 2020 के हिसाब से देखा जाए तो 764 करोड़ रुपीस की सेल्स देखने को मिलती है। रिजर्व और सरप्लस में भी 3 डिजिट से 4 डिजिट्स में कन्वर्ट होते हुए देखने को मिल रहा है। मार्च 2020 में रिजर्व और सरप्लस देखने को मिल रहा है 1096 करोड़ रुपीस का। नेट कैश फ्लो में भी नेगेटिविटी से पॉजिटिविटी की और ये स्टॉक बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है 31 करोड़ रुपीस का। और जहाँ तक कि इसके कैंडल स्टिक की बात की जाए तो पिछले 1 मंथ का ये चार्ट पैटर्न देखने को मिल रहा है कैंडल स्टिक वाइज, तो इस पर कोई भी अपवर्ड या ग्रोथेबल मूवमेंट हमें बनते हुए पिछले एक मंथ में देखने को नहीं मिले हैं। लेकिन जो न्यूज़ आते हुए देखने को मिल रही है और ये स्टॉक के सेल्स ग्रोथ देखी जाए तो इस हिसाब से देखने को लग रहा है कि ये स्टॉक में आप थोड़े अपवर्ड ट्रेंड वाले मूवमेंट हमें देखने को मिल सकती है, क्योंकि यहाँ से तो स्टॉक में कोई भी ग्रोथेबल मूवमेंट बनते हुए हमें देखने को नहीं मिला था। साथ ही साथ हालांकि इसमें थोड़ी सी हमें तेज़ी देखने को मिली भले ही, लेकिन इसके बाद लगातार हमें स्टॉक में गिरावट ही देखने को मिल रही थी। और यहाँ से यहाँ तक का एक मोमेंटम है जो ग्रोथेबल हमें देखने को मिला था, तो यहाँ से का अब तक का इसका मोमेंटम ग्रोथेबल बनते हुए हमें देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट लेवल पर इसमें कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स की बात की जाए तो कंपनी विथ लो डेप्ट देखने को मिलती है, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बात कर दी थी, और company with zero promoter pledge भी यहाँ पर देखने को मिलता है। जैसे कि इसके मैक्सिमम रिटर्न की बात की जाए, जैसे मैंने आपको कह दिया था कि स्टॉक को लिस्ट होकर ज़्यादा दिन हुए नहीं है, 2018 से लेके 2021 तक के इस 3 से 4 साल के दरमियान इस स्टॉक ने 167.18% का रिटर्न देते हुए ये स्टॉक हमें देखने को मिला है। नेक्स्ट लेवल पर इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात की जाए तो share holding pattern wise promoter के पास 50% से भी नीचे का स्टेक देखने को मिलता है और पब्लिक के पास 24.05% का स्टेक देखने को मिलता है। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स की बात की जाए, यानी एक्सपर्ट की राय के हिसाब से देखा जाए इस स्टॉक के अंदर कौन सी कॉल आती है हमें देखने को मिल रही है, तो वह बाई की कॉल आते हुए देखने को मिल रही है विद दी 75% के साथ देखा जाए तो बाई की कॉल आते हुए हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। और जो कि Amber enterprises इस स्टॉक के टारगेट्स की बात की जाए तो 4000 प्लस के इसके टारगेट प्राइजेस निकल कर आ रही है, जो कि एक बहुत ही बड़े टारगेट निकल कर आते हुए देखने को मिल रहे हैं। So I hope Amber enterprises से रिलेटेड आप सारे कन्फ्यूजन दूर हो चुके होंगे और टारगेट प्राइजेस देखकर आप इसके अंदर कितनी अमाउंट आपको इन्वेस्ट करनी है ये आप देख लेंगे। So thank you so much.